हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वर्ल्ड कप के दूसरे मैच जो कि होने वाला है पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच में, जो खेला जाएगा 6 अक्टूबर को दोपहर दो बजे से। वैसे तो सबको पता ही होगा कि जीतना नब्बे परसेंट पाकिस्तान को ही है, लेकिन हमें उससे क्या, कौन जीतेगा कौन हारेगा, हमें अपनी टीम से लेना देना है कि हमारी टीम जीतती है कि नहीं, क्योंकि हम लोग क्या हैं, फैंटेसी प्लेयर्स। तो चलो बात करते हैं आज के मैच के स्टैट्स की और जानते हैं कुछ चीज़ें इन दोनों को टीमों के बारे में। ये मैच खेला जाएगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में, जो कि प्योर बैटिंग पिच है, बहुत बढ़िया बैटिंग पिच है। पिछले दो वार्म अप मैच भी यहीं खेले गए और उन दो वार्म अप की चार इनिंग में चारों में तीन सौ के ऊपर स्कोर बना। मतलब आप साफ समझ सकते हैं कि अगर आपने तीन सौ के नीचे स्कोर बनाया है तो 99% आप हार जाएंगे, मतलब 300 के नीचे चेजेबल है। टोटल मैचेस खेले गए यहाँ पे सात। जब बॉलिंग फर्स्ट की गई, की गई है तो तीन बार जीती है, जिसने बैटिंग फर्स्ट की है वो चार बार जीती है। तो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है दो सौ अट्ठासी का, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर है दो सौ तिरसठ का, मतलब बैटिंग फर्स्ट के जीतने के चांस यहाँ पर ज़्यादा होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है हमारी नीदरलैंड की प्लेइंग इलेवन, जैसा कि आप देख रहे हैं। स्कॉट एडवर्ड्स बहुत ही बढ़िया प्लेयर जो कि इनके कैप्टन हैं। हम इसमें से चार प्लेयर आपको बताएंगे, फालतू के प्लेयर नहीं बताएंगे, बाकी प्लेयर के बताएंगे जो मेन मेन हैं, बस नाम बताएंगे, उसमें से आप अपने हिसाब से कोई भी प्लेयर ले सकते हो। स्कॉट एडवर्ड्स ये तो बहुत मेन प्लेयर हैं, कैप्टन है ही हैं, बेस्ट द लीड बहुत बढ़िया। तेजा पिछले वेस्ट इंडीज़ के क्वालिफायर मैच में छिहत्तर गेंदों में इन्होंने एक सौ ग्यारह रन की पारी खेली थी, बहुत ही बेहतरीन खेली। विक्रमजीत सिंह जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे के जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं लोगन वैन बीक, बहुत ही बढ़िया प्लेयर हैं। बॉलिंग में अगर आप देखें तो कॉलिन एकरमैन और रॉल्फ वैन डर मर्व बहुत ही बढ़िया बॉलर, पिछले क्वालिफायर से बाहर रहे थे क्योंकि कंट्री मैच चल रहा था तो वो वापस वो आ ही नहीं थे, तो सोचो ये मेन प्लेयर थे इनके। और पॉल वैन मैकरीन, इन दोनों के बिना ही इन्होंने क्वालिफायर क्वालिफाई कर लिया था। तो आज ये देखना ज़रूरी होगा कि ये जब दो मेन प्लेयर वापस आ गए हैं तो ये क्या धमाल मचाते हैं आज के मैच में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है पाकिस्तान और नीदरलैंड के head to head records. Head to head भी हाँ कह सकते हैं, जो मेन प्लेयर्स हैं आपके उनका रिकॉर्ड है। बाबर आजम ने इनके खिलाफ दस मैच में या फिर पिछले दस मैचों में चार सौ अट्ठाईस रन बनाए सैंतालीस पॉइंट फाइव सिक्स के एवरेज से।
इफ्तिकार अहमद ने नौ मैच में तीन सौ अड़तालीस रन बनाए सिक्सटी नाइन पॉइंट सिक्स के एवरेज से। हरीश रॉफ ने एट मैचेस में सेवनटीन विकेट्स लिए हैं। इकोनॉमी आप देख रहे हैं फोर पॉइंट एट नाइन की, मतलब रन भी कम देते हैं, विकेट भी ज़्यादा लेते हैं और अप्रॉक्स हर मैच में उन्होंने दो विकेट लिए ही लिए हैं, किसी मैच में तीन लिए हैं, समझ लें। शाहीन अफरीदी दस मैच में बीस विकेट, हर मैच में दो विकेट लेके जाता है बंदा, फोर पॉइंट एट नाइन की इकोनॉमी के साथ विकेट लेता ही लेता है। तो आप इसको कैप्टन भी कर सकते हैं अगर पहली बैटिंग करती है नीदरलैंड। अगर बॉलिंग करता है ना शाहीन पहले, तो गारंटीड अब हरीश और शाहीन में से किसी एक को कैप्टन कर सकते हैं या वाइस कैप्टन तो ज़रूर ही कर सकते हैं। मैं शाहीन को वाइस कैप्टन ज़रूर करूँगा अगर पाकिस्तान बॉलिंग पहले करती है। चलिए देखते हैं नीदरलैंड का रिकॉर्ड। विक्रमजीत सिंह दस मैच में तीन सौ बानबे रन, थर्टी नाइन का एवरेज, चालीस का एवरेज है। नीदरलैंड की टीम के बहुत बढ़िया है और ये ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं और दूसरी बात है बॉलिंग भी करते हैं। चलिए आगे आपको बताऊंगा मैं। मैक्स दस मैच में तीन सौ चौंसठ रन, छत्तीस का एवरेज। बेस्ट डिलीट सात मैच में पंद्रह विकेट, समझ रहे हैं, बहुत अच्छा नहीं लेकिन बहुत ख़राब भी नहीं, हर मैच में अप्रॉक्स उनका भी दो का है। देखते हैं आज का क्या होता है। लोग हैं दस मैच में बारह विकेट, पाँच का औसत, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं। ये आपके आठ प्लेयर मेन हो गए, इसमें से आप चेयर चार नीदरलैंड के चारों उठा सकते हैं, चारों पाकिस्तान को उठा सकते हैं, बाकी तीन प्लेयर एक्स्ट्रा आपकी जो मर्ज़ी हो, आगे वीडियो देख के आपको पता चल जाएगा। ये है हमारे पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन, जिसमें मेन हमारे हिसाब से स्टार्टिंग जो होती है, मेन प्लेयर हैं बाबर आजम जो कैप्टन है, वाइस कैप्टन हमारे शादाब खान, शाहीन अफरीदी, मोहम्मद रिजवान, इमामुल हक, फ़खर ज़मान, आप देख ही सकते हैं बहुत सारे प्लेयर्स हैं। आपको मैं बस मेन नाम बताऊंगा जो आपको लेना ही लेना है, वो पहले मैं आपको चार प्लेयर्स के नाम बताऊंगा जो हैं बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, हरीश रौफ और शादाब खान। इन चारों को आपको लेना ही लेना है। सॉरी, शादाब खान के बाद शाहीन अफरीदी भी, पांच प्लेयर्स आपको पांच प्लेयर्स पहले पाकिस्तान के लेने ही लेने हैं। और अगर छठा भी लेना चाहें तो फ़खर ज़मान, छः प्लेयर्स अगर लेना तो फ़खर ज़मान को भी उठा लीजिएगा। और शादाब खान को नहीं उठाएगा अगर बैटिंग फर्स्ट करती है पाकिस्तान की टीम, क्योंकि फिर उनकी बैटिंग शायद आए ही ना। बाबर आजम, रिजवान और फ़खर ज़मान ही ख़त्म कर दें पूरे मैच को, शायद ज़्यादा एक विकेट गिरे अगर पहले बैटिंग करते हैं या बाद में भी, तो उस हिसाब से आप देख लीजिएगा आपको करना क्या है। चलिए चलते हैं नीदरलैंड की प्लेइंग इलेवन की तरफ। Players to watch out, Pakistan के खिलाफ से फ़खर ज़मान आज शायद ओपनिंग करेंगे और लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। सोलह मैच में छः सौ चौवालीस रन, छियालीस के एवरेज के साथ, तीन सेंचुरीज और एक हाफ सेंचुरी के साथ इस साल बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो अगर फ़खर ज़मान आप लाइनअप आएगी और अगर फ़खर ज़मान ओपनिंग करते हैं तो आप डेफिनेटली ले सकते हैं, और बैटिंग अगर फर्स्ट करते हैं तो कैप्टन।
आंख बंद करके कैप्टन बना सकते हैं। नीदरलैंड की तरफ से विक्रमजीत सिंह, आप देख सकते हैं चार सौ इकतालीस रन, लेफ्ट हैंड बैट्समैन, ताबड़तोड़ बैट्समैन है। बारह गेम में चार सौ इकतालीस रन, बारह गेम्स में एक सेंचुरी, एक हाफ सेंचुरी और भाई सात विकेट, मतलब आपको दोनों काम ऑलराउंडर की भूमिका निभा सकते हैं ये, समझे ना। किसी भी मैच में तो आप इनको छोड़ ही नहीं सकते कि चलो बैट्समैन है छोड़ दिया, बॉलर है छोड़ दिया, नहीं खेलेगा विकेट, नहीं भाई ये ऑलराउंडर टाइप में दोनों तरफ से काम कर जाएगा, आपको एक तरफा हरा के चला जाएगा, तो आप इनको नहीं छोड़ सकते। ग्रैंड लीग में छोड़ सकते हैं, हाँ ग्रैंड लीग में देखो कुछ भी बना दो, वो कोई कोई टीम दे नहीं सकता आपको। जो लोग कहते हैं कि मैं करोड़ों जिता दूंगा वो सब झूठ बोलते हैं, कोई नहीं जिता पाता। हाँ स्मॉल लीग्स हमेशा जिता सकते हैं, कभी कभी सबकी, कभी कभी हमारी भी निकल जाती है भाई, ऐसी टीम की सीधा करोड़ों जीत जाएं, लेकिन लगाई नहीं होता है हमने, क्यों क्यों लगाएं भाई। सारे मैचों में एक मैच में जीतोगे सारे रुपये से डूब जाएंगे, बाकी आपकी मर्ज़ी। हम तो कहेंगे four to five member team league ही खेला करिए, मज़ा आता है यार, बहुत मज़ा आता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। हेड टू हेड पाकिस्तान और नीदरलैंड के मैच में ये स्टैट्स जो आपको देखना ही चाहिए, क्योंकि भाई बाबर आजम सिर्फ बारह चौके दूर हैं अपने ओडीआई के पाँच सौ चौके मारने में। तो अगर बारह चौके उन्होंने मारे तो बारह चौके अड़तालीस ऐसे ही हो जाएगा भाई पचास। चार रन और चाहिए, सॉरी चार कैचेस और पकड़ने हैं बाबर आजम को सिर्फ पचास कैचेस पूरा करने के लिए वनडे इंटरनेशनल में। फ़खर ज़मान एक सौ तीन रन दूर हैं अपने पाँच हज़ार रन पूरा करने से। चौबीस रन चाहिए इमामुल हक को अपने तीन हज़ार रन पूरा करने के लिए। सत्तासी रन दूर हैं मोहम्मद रिजवान अपने छः हज़ार रन वनडे इंटरनेशनल पूरे करने के लिए। तीन बिग हिट्स, मतलब तीन छक्के मार दें अगर रिजवान तो सौ छक्के हो जाएंगे इनके इंटरनेशनल में। वाह वाह क्या बात है भाई। वेस्ले बैरिस आठ रन और चाहिए अपने दो हज़ार रन पूरा करने के लिए वनडे फॉर्मेट में। तीन मोर चौके, मतलब तीन और चौके अगर विक्रमजीत सिंह मारे तो उनके सौ चौके ओडीआई में हो जाएंगे भाई। बहुत तगड़े रिकॉर्ड्स हैं, ऐसे कोई कहीं नहीं मिलेंगे तुमको। दो बेस्डल वीड्स दो चौके दूर हैं अपने पचास चौके वनडे इंटरनेशनल पूरा करने के लिए। तो देखते हैं आज भाई कौन अपने शतक पूरा करेगा, कौन हज़ारों पूरा करेगा, कौन कौन अपने कैचेस पूरा करेगा और कौन अपने छक्के चौके पूरा करेगा। चलिए चलते हैं आगे अपनी वीडियो में। ये हैं प्लेयर बैटल्स। मैं आज आपको तीन प्लेयर बैटल्स दिखाऊंगा और देखना इन्हीं में से कोई ना कोई आपको ग्रैंड लीग जिताएगा या हरवाएगा नहीं यार, या स्मॉल लीग जिताएगा। तेजा और शदाब का ये पहला बैटल है, तेज़ा और शदाब का। तेज़ा बहुत ही स्पीड में रन बनाने वाले प्लेयर है, एकदम ताबड़तोड़ बल्लेबाज। 505 रन इन्होंने 20 ओडीआई में बनाए, दो सेंचुरी के साथ। और वो स्पिन और पेस दोनों बराबर से खेलता है, तो हो सकता है इसको आउट ना किया जाए, वो मिडिल ऑर्डर में आता है। तो मिडिल ऑर्डर में बॉलिंग कराएंगे अपने शादाब खान, जिनको जब भी बॉलिंग दी जाती है अपने टीम के लिए कुछ ना कुछ अच्छा करके ही जाते हैं, मतलब विकेट लेके ही जाते हैं। तो ये बैटल हो सकता है बीच में, बीच के ओवरों में, और ये देखने को मिलेगा आपको कि भाई शादाब खान चौंसठ ओडीआई में तिरासी विकेट के साथ बहुत ही बढ़िया लेग स्पिनर है। और ये सेकंड बैटल होगा मैक्स और शाहीन की। मैक्स क्योंकि वो करते हैं ओपनिंग और शाहीन भी करते हैं अपनी तरफ से ओपनिंग, मादर चोत कुत्ते भोसड़ी वाले। दूसरा बैटल है मैक्स और शाहीन के बीच, क्योंकि मैक्स भी ओपनिंग करते हैं और बहुत ही ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं अपने टीम के, नीदरलैंड के। और शाहीन जिसको आपको सबको पता है स्टार्टिंग विकेट लेना इनको बहुत अच्छा लगता है भाई। नीदरलैंड के प्लेयर ने दस फिफ्टीज़ मारी तैंतीस ओडीआईज में, वो भी एकदम बढ़िया स्पीड में, एग्रेसिव ओपनर हैं। और शाहीन को स्टार्टिंग में विकेट लेना पसंद है। देखते हैं दोनों की स्टार्टिंग में भिड़त होगी और कौन जीतता है इसमें, क्या शाहीन विकेट ले जाते हैं या फिर मैक्स शाहीन को उड़ा देते हैं। चलिए देखते हैं, आज पता चल जाएगा मैच में। और आगे बढ़ते हैं अपने तीसरे बैटल की ओर, जो कि है बहुत ही बढ़िया प्लेयर का। ये तीसरा बैटल है बाबर आजम और लोगन वैन बीक का, क्योंकि बाबर हैं भाई इस समय वर्ल्ड ओडीआई के टॉप बैट्समैन, 5408 रन के साथ 108 ओडीआई में 19 सेंचुरी के साथ। और नीदरलैंड के खिलाफ इनको खेलने का एक्सपीरियंस है, उनके बॉलर्स को खेलने का एक्सपीरियंस है। लेकिन लोगन वैन बीक को देखना एक्साइटेड होगा, क्योंकि लोगन बीक एक ऐसे ऑलराउंडर जो सिर्फ लगता है cricket खेलने के लिए ही पैदा हुए हैं। वो बचपन से cricket के अलावा कुछ खेले ही नहीं है, डायरेक्ट cricket ही खेलते हैं और कुछ नहीं किया इन्होंने। और वो दोनों तरफा बॉलिंग स्विंग करा सकते हैं, इनसाइड आउट है, दोनों तरफ बॉल स्विंग करा सकते हैं, आप फ्रंट हो चाहे ऑफ द पिच, दोनों तरफ वो बॉल को स्विंग करा लेते हैं। और हैदराबाद में इनको कंडीशन बहुत रास आने वाली हैं दोनों को, बैट्समैन को भी बॉलर्स को भी। तो देखते हैं ये बैटल कौन जीतता है, बाबर आजम जीतते हैं या लोगन जीतते हैं। कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको क्या लगता है कौन जीतेगा, फिर मैच का तो देखा ही जाएगा कौन जीतेगा, है ना। चलिए आपको दिखाते हैं अपनी टीम जो मैंने बनाई है। मेरे हिसाब से अच्छी टीम क्या होनी चाहिए, लेकिन ये याद रखिएगा ये टीम चेंज हो जाएगी टॉस के बाद। ये आप देख सकते हैं मेरी टीम है, विकेट कीपर में मोहम्मद रिजवान लिया है हमने, बाबर आजम को कैप्टन बनाया हुआ है आज भाई, क्योंकि बाबर आजम बाबर आजम है, जिस तरह के फॉर्म में कैप्टन बना इनको पड़ेगा ही पड़ेगा। दूसरे बैट्समैन हमारे फ़खर ज़मान पाकिस्तान के खिलाफ से, तीन प्लेयर पाकिस्तान के स्टार्टिंग ओपनर में हो गए, मैक्स और विक्रमजीत सिंह। दो विक्रमजीत सिंह विकेट भी दे सकते हैं, मैक्स भी शायद विकेट दे सकते हैं आपको लेके। तो ये दोनों बैट्समैन हमारे नीदरलैंड के होंगे। एकरमैन और बैसडल वीड, ये दो हमने ऑलराउंडर लिए, शादाब खान को अभी नहीं लिया है, वो हम बैटिंग टॉस के बाद देखेंगे लेना है कि नहीं लेना है। इफ्तिखार अहमद हमारा ऑलराउंडर में पाकिस्तान की तरफ से। बॉलर्स में शाहीन अफरीदी और हरीश रऊफ, ये दोनों बहुत ज़रूरी हैं भाई। और साथ में होंगे हमारे बीक नीदरलैंड के। ये अभी हमारी टीम है प्लेइंग इलेवन हमारी फैंटेसी की। बाकी टॉस के बाद देखते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको टॉस के बाद की टीम चाहिए तो कमेंट सेक्शन में करिएगा, मैं आपको अपने टेलीग्राम का लिंक दे दूँगा, आपको टीम वहाँ मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो ख्याल रखिए, बाय बाय।